हेलो दोस्तों, मैं Vinay Kumar आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं स्कॉलर निर्वाणा के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूं उपराष्ट्रपति से संबंधित mcq प्रश्न, और आज हम पढ़ेंगे इसमें लगभग 50 प्रश्नों को हल करने वाले हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका टॉपिक भी मैं आपको पहले पढ़ा चुका हूं वीडियो में, तो उम्मीद करता हूं आप सबने उस टॉपिक को देख लिया होगा। और फिलहाल अब हम इस वीडियो को कवर करने जा रहे हैं जिसमें हम सभी mcq क्वेश्चंस को आज अच्छे से कवर करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपने इस टॉपिक को, ठीक है। उससे पहले मैं कहना चाहूँगा, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहला जो प्रश्न है हमारा, पहला प्रश्न कह रहा है कि भारत के उपराष्ट्रपति की स्थिति की तुलना किस देश के उपराष्ट्रपति से की जा सकती है। तो देखिए किस किस देश के उपराष्ट्रपति से की जा सकती है, तो यहाँ पर आपके चार ऑप्शन दे रखे हैं। पहला ऑप्शन है संयुक्त राज्य अमेरिका, दूसरा ऑप्शन है फ्रांस, तीसरा ऑप्शन है आपका दक्षिण अफ्रीका, चौथा ऑप्शन है आपका मिस्र। तो देखिए दक्षिण अफ्रीका, मिस्र तो आपका यहाँ पर बिल्कुल ही गलत आंसर है। फिलहाल अब दो ऑप्शन बचते हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका और फ्रांस। तो देखिए फ्रांस में ऐसा कोई पद्धति नहीं है जहाँ पर राष्ट्रपति आपने सुना हो, वहाँ पर भी प्रधानमंत्री होता है। और इसका जो सही आंसर है वो क्या है, संयुक्त राज्य अमेरिका हो जाता है कि भारत के उपराष्ट्रपति की स्थिति की तुलना हम जो संयुक्त राज्य अमेरिका है उसके उपराष्ट्रपति से कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारत में उपराष्ट्रपति का पद, ठीक है, कैसा होता है। तो देखिए पहला ऑप्शन क्या रहा है कि संविधान में प्रारंभ से ही है, एक संवैधानिक संशोधन द्वारा सृजित किया गया है, एक संसदीय अधिनियम द्वारा सृजित किया गया है, राष्ट्रपति अपने सहायक के रूप में उसकी नियुक्ति करता है। तो देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन है उसका आंसर आपका ए वाला है कि राष्ट्रपति का संविधान के प्रारंभ से ही इस पद को दिया गया है। तीसरा क्वेश्चन है आपका, उपराष्ट्रपति पद की अर्हता से संबंध में क्या सही नहीं है। तो देखिए आपका क्या सही नहीं है यहाँ पर देखना है कि वह भारत का नागरिक हो, और दूसरा है वह कम से कम 35 वर्ष की आयु होना होनी चाहिए। तीसरा ऑप्शन है राज्यसभा का सदस्य हो, और चौथा ऑप्शन है आपका उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए क्वेश्चन ये कह रहा था कि उपराष्ट्रपति पद की अर्हता के संबंध में क्या सही नहीं है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि भारत का नागरिक हो ये चीज़ सही है, कम से कम 35 वर्ष की आयु हो ये भी चीज़ सही है, उसके बाद राज्यसभा का सदस्य हो, तो देखिए ये चीज़ गलत है। तो मैंने आपको बताया था कि उपराष्ट्रपति बनने के लिए राज्यसभा और लोकसभा किसी का सदस्य होना ज़रूरी नहीं है, बशर्ते संसद की योग्यता होनी चाहिए बस, ठीक है। तो यहाँ पर सी वाला आंसर आपका गलत, वो सी वाला जो कंडीशन है ये गलत है और आपका आंसर यही सही हो जाता है, ठीक है।
अब चौथा क्वेश्चन है हमारा कि उपराष्ट्रपति, ठीक है, और यहाँ पर कुछ कंडीशंस दे रखी हैं, जैसे कि पहली कंडीशन क्या रहा है कि लोकसभा का सदस्य होता है, दूसरा ऑप्शन है राज्यसभा का सदस्य होता है, तीसरा है किसी भी सदन का सदस्य होता है, और चौथा होता है सांसद नहीं होता। तो देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन है ये भी कंफ्यूज कर रहा है कि देखिए सबसे पहली बात तो मैंने आपको बताया लोकसभा का सदस्य होता है, तो ये चीज़ क्या है, गलत है, ऐसा नहीं होता। राष्ट्र उपराष्ट्रपति लोकसभा का सदस्य नहीं होता, ना ही राज्यसभा का सदस्य होता है, और किसी भी सदन का सदस्य होता है ऐसा भी नहीं है, ठीक है। अब मैं बताता हूँ आपको, यहाँ पर लिखा है कि सांसद, ठीक है, सांसद सदस्य नहीं होता, तो देखिए ये बिल्कुल सही है कि सांसद का सदस्य ही नहीं होता, ठीक है, सांसद ही नहीं होता वो राष्ट्रपति जो उपराष्ट्रपति जो होता हमारा। अगला क्वेश्चन है हमारा, उपराष्ट्रपति के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो देखिए यहाँ पर सही कथन को छांटना है। पहला ऑप्शन है कि लोकसभा का पदेन अध्यक्ष होता है, तो देखिए लोकसभा का पदेन अध्यक्ष होता है, ये गलत है। फिर दूसरा है राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है, तो यहाँ पर ये बिल्कुल सही आपका आंसर है, राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है, ठीक है। बाकी दो भी देख लेना क्योंकि इंपॉर्टेंट है। वह लोकसभा की लोक लेखा समिति का अध्यक्ष होता है, तो ये भी गलत है। फिर आपका डी वाला है कि वह भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी का पदेन अध्यक्ष होता है, तो ये भी गलत है आपका, ठीक है। I S उन्नीस सौ इक्यानवे का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। अगला क्वेश्चन है हमारा, राज्यसभा की बैठकों का सभापतित्व कौन करता है? तो देखिए सिंपल सी बात है, हम उपराष्ट्रपति के बारे में पढ़ रहे हैं तो इसका जो आंसर होना चाहिए उपराष्ट्रपति ही होगा, ठीक है। फिलहाल आपको यहाँ पर सिर्फ क्वेश्चन दिखाना है हमारा टारगेट, और कुछ नहीं, सिर्फ आप क्वेश्चन देखें और क्वेश्चन को समझें कि किस प्रकार से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। अगला क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति का चुनाव करने वाली निर्वाचन संस्था के सदस्य कौन होते हैं? तो देखिए उपराष्ट्रपति का चुनाव करने वाली निर्वाचन संस्था के सदस्य कौन होते हैं? मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर जो आंसर सही है वो है संसद के दोनों सदनों के सदस्य। कौन है? संसद के दोनों सदनों के सदस्य होते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा आठवां क्वेश्चन है, कह रहा है कि उपराष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु उम्मीदवार की अधिकतम आयु कितनी होती है? तो देखिए मैंने आपको बताया था कि अधिकतम आयु ऐसी कोई भी बाउंडेशन नहीं है, ना तो उपराष्ट्रपति के पद पर है और ना ही राष्ट्रपति के पद पर है, ना ही प्रधानमंत्री के पद पर है। तो देखिए कोई भी सीमा नहीं होती है, ठीक है, इतना याद रख लीजिए आप, उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री। उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है? अगले क्वेश्चन में पूछ रहा है कि उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है। तो देखिए मैं बताऊंगा, प्रत्यक्ष रूप से नहीं होता है, ठीक है, डायरेक्टली हम उपराष्ट्रपति को नहीं चुन सकते, अप्रत्यक्ष रूप से होता है, ये बिल्कुल सही है, ठीक है, और उपराष्ट्रपति को मनोनयन भी नहीं कर सकते, ठीक है, तो ये भी गलत है आपका। फिलहाल क्या होता है यहाँ पर आपका बी वाला आंसर बिल्कुल सही है।
दसवां क्वेश्चन क्या रहा है कि उपराष्ट्रपति के पद के निर्वाचन हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? तो देखिए कौन सी पद्धति अपनाई जाती है आपको यहाँ बताना पड़ेगा। देखिए सबसे पहले बात सूची पद्धति नहीं है, इसका ये आंसर नहीं हो सकता। फिर है संचय मत पद्धति, तो ये भी आंसर इसका गलत है, संचय मत पद्धति भी नहीं होती है। फिर तीसरा है आपका सापेक्ष बहुमत पद्धति, तो ये भी आपका गलत आंसर है। अब अंत में बचा आपका समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय पद्धति, तो ये बिल्कुल आपका सही आंसर है और इसको आप बिल्कुल याद कर लीजिए, बिठा लीजिए अपने दिमाग में। अगला जो क्वेश्चन है हमारा कह रहा है, ग्यारहवां प्रश्न कह रहा है कि उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के नामांकन को निर्वाचन मंडल के कम से कम कितने सदस्यों द्वारा प्रस्तावित करना आवश्यक है? तो देखिए कितने सदस्यों द्वारा प्रस्तावित करना आवश्यक है, तो यहाँ पर आंसर है आपका बीस, बीस सदस्यों के द्वारा आवश्यक है। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है कि देखिए मैंने आपको पिछले क्वेश्चन थोड़ा सा क्लियर करना चाहूँगा कि मैंने आपको कैसे याद कराया था कि जब मैंने कहा था कि राष्ट्रपति हो तो राष्ट्रपति के लिए कितने प्रस्तावक और अनुमोदक चाहिए होते थे, पचास प्रस्तावक और पचास अनुमोदक चाहिए होते थे, ये बात आपको मैंने बताई थी। और जब उपराष्ट्रपति की बात करता है तो उपराष्ट्रपति के लिए कितने, बीस प्रस्तावक और बीस अनुमोदक की आवश्यकता होती है। जब आपको मैंने वीडियो में पढ़ाया था लेक्चर, तो वहाँ पर आपको समझाया था कि बीस प्रस्तावक और बीस अनुमोदक उपराष्ट्रपति को चाहिए होते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा कि उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के नामांकन की निर्वाचन मंडल के कम से कम कितने सदस्यों का अनुमोदन आवश्यक होता है? तो देखिए ऊपर क्या था, ऊपर यहाँ पर था प्रस्तावित करना आवश्यक है, ठीक है, प्रस्तावक, और यहाँ पर क्या है, अनुमोदक। तो देखिए अभी मैंने आपको बताया, देखिए प्रस्तावक और अनुमोदक कितने चाहिए होते हैं उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए, बीस, ठीक है, इसको याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, तेरहवां क्वेश्चन है हमारा कि नामांकन के समय उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार को जमानत के तौर पर कितना रुपए जमा करना पड़ता है? तो देखिए जमानत राशि पूछी है, उपराष्ट्रपति और राष्ट्रपति दोनों की जमानत राशि ही पंद्रह हजार रुपये होती है। चौदहवां क्वेश्चन है हमारा, संविधान में उपराष्ट्रपति के पुनर्निर्वाचन के संबंध में क्या प्रावधान है? तो देखिए पुनर्निर्वाचन के संबंध में यहाँ पर प्रावधान यह है कि जब राष्ट्रपति का, ठीक है, वो सॉरी उपराष्ट्रपति का जब हम पुनर्निर्वाचन करते हैं तो उस विषय में आपका कोई भी कुछ भी नहीं दिया गया है प्रावधान, ठीक है, कुछ भी प्रावधान नहीं दिया गया है। इस चीज़ को आप बिठा लीजिए दिमाग में, कोई भी आंसर नहीं लगाएंगे आप इसका, ठीक है, सीधे सीधे कुछ भी नहीं है। अगला क्वेश्चन है पंद्रहवां, पंद्रहवां क्वेश्चन क्या रहा है कि भारत के उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवाद को कौन तय करते हैं या करता है? तो देखिए जब उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में विवाद आता है तो ये जाता है सर्वोच्च न्यायालय के पास, और जब राष्ट्रपति के चुनाव में निर्वाचन में विवाद आता है तो वो भी जाता है सर्वोच्च न्यायालय के पास। याद रखिए ये भी, ठीक है, सेम है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, उपराष्ट्रपति के चुनाव में कौन-कौन मतदान करता है? तो देखिए, जब उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है तो मतदान के लिए लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य आते हैं, ठीक है, सिर्फ लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य, ना केवल लोकसभा के सदस्य और ना ही केवल राज्यसभा सभा के सदस्य, बल्कि दोनों यहाँ पर वोट करते हैं। अब यहीं पर थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूँगा, जब मैंने आपको उपराष्ट्रपति के बारे में बताया था कि उपराष्ट्रपति के चुनाव में कौन-कौन वोटिंग करता है, तो देखिए लोकसभा के सदस्य, राज्यसभा के सदस्य और विधानसभा के निर्वाचित सदस्य वोटिंग करते हैं, जबकि यहाँ पर विधानसभा का कोई रोल नहीं है, ठीक है, कोई रोल नहीं है विधानसभा का, याद रखिए। सत्रहवां क्वेश्चन कह रहा है कि भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन होता है, तो देखिए संसद के दोनों सदनों द्वारा, बी वाला कह रहा है संसद के दोनों सदनों तथा विधानसभाओं द्वारा, अगला कह रहा है कि भारत के राष्ट्रपति द्वारा, और चौथा ऑप्शन है कि लोकसभा के सदस्यों द्वारा। तो देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन है आपका केवल ए वाला सही है, माना जाता था संसद के दोनों सदनों द्वारा, विधानसभा का कोई भी रोल नहीं होता है, इसको याद रखिए। अगला क्वेश्चन है कि उपराष्ट्रपति को कौन चुनता है। देखिए सेम क्वेश्चन है, फिर से वही क्वेश्चन आपका रिपीट है, बस थोड़ा सा ऑप्शन इसके अलग हैं। देखिए वही निर्वाचक मंडल जो राष्ट्रपति को चुनता है, तो देखिए राष्ट्रपति को चुनने के लिए लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा सदस्यों की ज़रूरत होती है, ठीक है, ये बात आपको ना बताई थी। और बी वाला कह रहा है राज्यसभा के सदस्य, तो ये तो गलत है, केवल राज्यसभा के सदस्य नहीं चुनते हैं। सी वाला कह रहा है संसद के सदस्यों द्वारा बना निर्वाचन मंडल, तो देखिए संसद के सदस्यों द्वारा, तो ये ठीक है, क्योंकि देखिए संसद में कौन आते हैं, लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य, ठीक है, तो और यही क्या करते हैं, उपराष्ट्रपति का चुनाव करते हैं। उन्नीसवां क्वेश्चन कह रहा है कि जो सदस्य भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव करते हैं वह होते हैं, तो देखिए संसद के, दूसरा ऑप्शन है लोकसभा के, तीसरा ऑप्शन है राज्यसभा के, चौथा ऑप्शन है मंत्रिमंडल के। तो देखिए मैंने आपको क्या बताया कि लोकसभा के सदस्य ना केवल करेंगे और ना ही राज्यसभा के सदस्य करेंगे, तो हमारा बी और सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही गलत हो जाता है और बचा गया ए और डी। तो देखिए मंत्रिमंडल तो नहीं कर सकता, यहाँ पर जो संसद के सभी सदस्य होते हैं वो करते, तो यहाँ पर आंसर आपका कौन सा सही हो गया, संसद के सदस्य। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है कि मूल संविधान में यह उपबंध था कि उपराष्ट्रपति का निर्वाचन संयुक्त अधिवेशन में समेवत समवेत संसद के दोनों सदनों द्वारा होगा। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा इस संयुक्त अधिवेशन की प्रक्रिया को समाप्त किया गया? तो देखिए यहाँ पर कौन सा अधिवेशन पूछ रहा है कि किस अधिवेशन के द्वारा इसको समाप्त किया गया, तो के आंसर इसका मैं बताना चाहूँगा आपको कि ग्यारहवां संविधान संशोधन अधिनियम 1961 में इस चीज़ को समाप्त कर दिया गया। ठीक है, तो देखिए जैसे क्या होता था, जब उपराष्ट्रपति का पहले चुनाव होता था तो उस वक्त संयुक्त अधिवेशन में समावेश संसद के दोनों सदनों द्वारा इसका चुनाव होता था, बाद में इसको समाप्त करके संसद के सभी सदस्य कर दिया गया।
इक्कीसवां क्वेश्चन क्या रहा है कि उपराष्ट्रपति के कार्यकाल की अवधि कितने वर्ष होती है? तो देखिए सेम वही होती है जो राष्ट्रपति की होती है। कितनी होती है? जो राष्ट्रपति की होती है। तो यहाँ पर आंसर कौन सा हो जाएगा? आपका पाँच वर्ष आंसर हो जाएगा। उपराष्ट्रपति को पद की गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो देखिए कौन दिलाता है, मैंने आपको बताया था राष्ट्रपति, ठीक है, राष्ट्रपति दिलाता है। और राष्ट्रपति को कौन दिलाता है? मुख्य न्यायाधीश, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करता है? तो देखिए जब उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र देता है तो किसको देता है? राष्ट्रपति को। शपथ भी यही दिलाता है और त्यागपत्र भी इसी को देता है। चौबीसवां क्वेश्चन है कि उपराष्ट्रपति को राज्यसभा के सभापति के रूप में अन्य भत्तों के अलावा कितना वेतन प्राप्त होता है? तो देखिए भत्तों को हटाकर यहाँ पर वेतन पूछा है और ये जो वेतन है ये पिछले हिसाब से पूछा है, ठीक है। तो पिछले हिसाब से अगर हम देखें तो वेतन कितना था? एक लाख पच्चीस हज़ार। और अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये वेतन बढ़कर कितना हो गया है, आ, कितना है? साढ़े चार लाख, ठीक है, साढ़े चार लाख है। और इससे कम किसका है? राज्यपाल का है चार लाख और राष्ट्रपति का कितना है? इससे ज़्यादा पाँच लाख। पच्चीसवां क्वेश्चन क्या आ रहा है कि उपराष्ट्रपति को निम्नलिखित में से किसके समतुल्य वेतन मिलता है? तो देखिए किसके बराबर वेतन मिलता है उपराष्ट्रपति को? आपका आंसर है लोकसभा अध्यक्ष के बराबर, ठीक है, उपराष्ट्रपति को लोकसभा अध्यक्ष के बराबर यहाँ पर वेतन मिलता है। तो देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो उपराष्ट्रपति है वो लोकसभा अध्यक्ष के बराबर वेतन उठाता है, ठीक है। और क्योंकि इसे ये वेतन इसलिए मिलता है जब ये राज्यसभा के सभापति के रूप में काम करता है, उसी के उपरांत इसे ये लोकसभा अध्यक्ष के बराबर वेतन मिलता है। भारत के उपराष्ट्रपति को एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये प्रतिमाह वेतन मिलता है। उन्हें निम्न में से किसके समान भत्ता मिलता है? तो देखिए किसके समान भत्ता मिलता है, आपको मैं बताना चाहूँगा जब भत्ते की बात आती है तो वो संसद के सदस्य के रूप में भत्ता ग्रहण करता है। तो देखिए यहाँ पर बस इसको बदल दीजिए, अभी भी जो भत्ता मिलता है वो संसद के सदस्य के तौर पर ही मिलता है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि उपराष्ट्रपति को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व पद से हटाने का अधिकार किसको है? तो देखिए उपराष्ट्रपति को उसके कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व पद से हटाने का अधिकार किसको है? तो मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर जो आंसर होता है वो संसद है, ठीक है, संसद के पास है अधिकार। पर यहाँ पर थोड़ा सा मैं बताना चाहूँगा कि जब उपराष्ट्रपति को हटाया जाता है तो उस पर महाभियोग की प्रक्रिया लगाई जाती है और राष्ट्रपति को जब हटाया जाता है तो भी महाभियोग की प्रक्रिया लगाई जाती है। अब थोड़ा सा यहाँ पर क्लियर ये करना चाहूँगा कि जब महाभियोग राष्ट्रपति पर लगाया जाता है तो केवल जो महाभियोग की प्रक्रिया होती है वो लोकसभा से स्टार्ट होगी या राज्यसभा से? तो देखिए राज्यसभा से भी स्टार्ट हो सकती है और लोकसभा से। जब ये महाभियोग किस पर लगाया जाता है? प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति पर लगाया जाता है। अगर यही महाभियोग अगर यही महाभियोग वाइस प्रेसिडेंट पे लगाया जाए तो वाइस प्रेसिडेंट पे लगाने के उपरांत केवल राज्यसभा से ही महाभियोग प्रारंभ होना चाहिए, लोकसभा से बिल्कुल नहीं। तो ये चीज़ याद रखिए, लोकसभा से बिल्कुल नहीं होना चाहिए। कहाँ से होना चाहिए? राज्यसभा से। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा अगला क्वेश्चन था हमारा अट्ठाईसवां क्वेश्चन कह रहा है कि भारत के उपराष्ट्रपति को पदयुक्त करने का प्रस्ताव प्रस्तावित किया जा सकता है। तो देखिए केवल लोकसभा में, तो ये बात आपकी क्या है, बिल्कुल गलत है। मैंने आपको बताया था केवल लोकसभा में नहीं, ठीक है। यहाँ पर लिखा है संसद के किसी भी सदन में, तो ये भी बात गलत है। उसके बाद है संसद की संयुक्त बैठक में, तो ये भी गलत है। केवल राज्यसभा में, जैसे कि अभी मैंने पीछे बताया कि केवल राज्यसभा से ही प्रस्ताव पारित होना चाहिए जब उसको हटाने की बारी आती है। अगला क्वेश्चन है उनतीसवां क्वेश्चन है कि भारत के उपराष्ट्रपति को कौन निकाल सकता है। तो देखिए जब निकालने की बात आती है तो लोकसभा की सम्मति से राज्यसभा, ठीक है। तो लोकसभा का यहाँ पर देखिए क्या है, मतलब सम्मति तो चाहिए पर प्रस्ताव कहाँ से पारित होना चाहिए, राज्यसभा से, ये बात याद रखिए। तीसरा क्वेश्चन क्या रहा है कि उपराष्ट्रपति को कार्यकाल पूरा होने से पूर्व पदच्युत किया जा सकता है। तो देखिए हटाया कैसे जा सकता है, फिर से मैं आपको बताना चाहूँगा, देखिए राष्ट्रपति द्वारा नहीं हटाया जा सकता इसको। अगला है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की, सर्वोच्च न्यायालय की संतुति पर राष्ट्रपति द्वारा, तो ये भी आपका बिल्कुल गलत हो जाता है। तीसरा है राज्यसभा के साधारण बहुमत पा-, द्वारा पारित प्रस्ताव जिसकी स्वीकृति लोकसभा करे, तो ये बिल्कुल सही है। देखिए लोकसभा की स्वीकृति चाहिए ही चाहिए हमें, और होना कहाँ से चाहिए, राज्यसभा से प्रारंभ होना चाहिए, तो ये वाला आंसर आपका बिल्कुल सही है। आगे लिखा है इकतीसवां क्वेश्चन क्या आ रहा है कि उपराष्ट्रपति द्वारा, अ, उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का कार्यभार संभालता है जबकि राष्ट्रपति, तो देखिए राष्ट्रपति जब अनुपस्थित होता है तब संभालता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर होता है अनुपस्थित हो, अ, बीमार हो, ये भी सही है, और अनुपस्थित हो, अपना कार्य करने में अक्षम हो, ये भी सही है। तो यहाँ पर आंसर कौन सा जाएगा, उपयुक्त सभी मामलों में, ठीक है, तीनों सभी आंसर यहाँ पर सही हैं। अगला है जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का कार्यभार संभालता है तो वह राज्यसभा के सभापति के रूप में सभी कार्य करता है। तो देखिए जब उपराष्ट्रपति राज्यसभा का कार्य, अ, राष्ट्रपति का कार्यभार संभालता है तो उस वक्त राज्यसभा का कोई भी काम वो नहीं कर सकता, ठीक है। उसे राष्ट्रपति पद के सभी विशेषाधिकार और भत्ते प्राप्त होते हैं, ये बिल्कुल सही है। जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का कार्य करता है तो राष्ट्रपति के पद के सभी विशेषाधिकार और भत्ते दिए जाते हैं। बाकी आगे ये दोनों भी गलत हो जाएंगे, ठीक है। अगला है हमारा तैंतीसवां क्वेश्चन क्या रहा है कि जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के कार्यों को संभालता है तो उस दौरान राज्यसभा के सभापति पद पर कौन कार्य करता है। तो देखिए सभापति पद पर कौन कार्य, कार्य करता है, तो यहाँ पर देखिए क्या होता है, वह स्वयं कार्य कतई नहीं कर सकता, ठीक है। नया सभापति कोई नहीं आ सकता, नया सभापति उस वक्त देखिए क्या होता है, उपसभापति सभापति का काम करता है, ठीक है। उपसभापति सभापति का काम करेगा, इसीलिए इस पद को बनाया जाता है, उपपद को इसलिए बनाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है राष्ट्रपति की मृत्यु पर जब राष्ट्रपति राष्ट्रपति का पद ग्रहण करता है तो देखिए कौन सी बात यहाँ पर सही होगी, देखते हैं इसको। राष्ट्रपति के कार्यकाल के शेष समय तक पद पर आसीन रहता है, तो ऐसा नहीं है, ठीक है, कुछ समय तक रहता है पर पूरे समय के लिए नहीं रहता है। फिर बी वाला कह रहा है अधिकतम छः माह तक पद पर आसीन रहता है, तो ये बिल्कुल सही है, ठीक है, अधिकतम छः माह तक पद पर आसीन रहता है। अगला है एक वर्ष तक पद पर आसीन रहता है, तो ये नहीं है, यहाँ पर एक वर्ष तक के चुनाव होना चाहिए, ठीक है, पर मतलब छः वर्ष छः माह तक के केवल रहेगा। पैंतीसवां क्वेश्चन है, राज्यसभा के सभापति के रूप में उपराष्ट्रपति क्या नहीं कर सकता? ठीक है, तो यहाँ पर है राज्यसभा के सभापति के रूप में उपराष्ट्रपति क्या नहीं कर सकता, ऐसा कौन सा काम है जो राष्ट्रपति नहीं कर सकता? ऑप्शन ए कह रहा है राज्यसभा को विघटित नहीं कर सकता। ऑप्शन बी है राज्यसभा के सदस्यों के विशेषाधिकारों का संरक्षण करता है। ऑप्शन सी कह रहा है यहाँ पर राष्ट्रपति एवं लोकसभा के समक्ष राज्यसभा का प्रवक्ता होता है, राज्यसभा की बैठकों की अध्यक्षता करता और उसके कार्यों का संचालन करता है। तो देखिए ये वाला सही है आपका, डी वाला, राज्यसभा का बैठकों की अध्यक्षता करता है और उसके कार्यों का संचालन करता है, ये काम कर सकता है राज्यसभा सभापति के रूप में। सी वाला भी कर सकता है, राष्ट्रपति राष्ट्रपति एवं लोकसभा के समक्ष राज्यसभा का प्रवक्ता होता है, सही है बात। बी वाला कह रहा है राज्यसभा के सदस्यों के विशेषाधिकारों का संरक्षण करता है, ये भी सही है, पर राज्यसभा को विघटित नहीं कर सकता। तो आपका आंसर ए वाला होता है, राज्यसभा को विघटित नहीं कर सकता। छत्तीसवां क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो देखते हैं, उपराष्ट्रपति को पदयुक्त करने के लिए महाभियोग की आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो देखिए महाभियोग की अभिक्रिया आवश्यकता नहीं पड़ती है, तो ये चीज़ क्या है, सही कथन है, तो मतलब महाभियोग की अभिक्रिया नहीं पड़ती है। अगला क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधी सभी विवादों को निर्वाचन आयोग देखता है, तो ये चीज़ गलत है, ठीक है, ये गलत है आपका, वो ये सही है, ये गलत है, ये मिल गया। बाकी अगला वाला भी हमारा सही होगा, ठीक है। यदि उपराष्ट्रपति का निर्वाचन अवैध घोषित कर दिया जाता है तो ऐसे निर्णय के पूर्व उनके द्वारा संपन्न कार्य अवैध नहीं होंगे, ठीक है, ये भी सही है। बी वाला गलत है, जो मामले होते हैं वो सुप्रीम कोर्ट में देखे जाते हैं, ठीक है, इसको याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, सैंतीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों का अध्ययन कर समुचित उत्तर की पहचान करें। तो पहला कूट लिखा है कि भारत का उपराष्ट्रपति नियुक्त किए जाने के लिए किसी व्यक्ति में राज्यसभा का सदस्य बनने की योग्यता अवश्य होनी चाहिए। तो ये देखिए क्या है, मैंने आपको बताया था कि उपराष्ट्रपति वही बन सकता है जिसमें राज्यसभा का सदस्य बनने की योग्यता हो। तो पहला वाला तो आपका सही है। दूसरा वाला कह रहा है कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है। तो देखिए उपराष्ट्रपति जो होता है राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है, ये भी बात बिल्कुल आपकी कैसी है, सही है। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन भी सही है और दूसरा ऑप्शन भी सही है, तो यहाँ पर आंसर आपका ए वाला सही होता है, एक और दो दोनों सही हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस कह रहा है कि भारत के उपराष्ट्रपति के संबंध में कौन सा कथन असत्य है। तो देखिए कौन सा कथन असत्य है, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति एस राधाकृष्णन थे। तो देखिए प्रथम उपराष्ट्रपति एस राधाकृष्णन थे, बिल्कुल देखिए ये कथन सही है, असत्य नहीं है। अगला क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति का चुनाव भारत का राष्ट्रपति करता है। तो देखिए उपराष्ट्रपति का चुनाव भारत का राष्ट्रपति नहीं करता, बल्कि कौन करता है, संसद के दोनों सदस्य। तो ये चीज़ गलत है और आंसर हमारा बी वाला हो गया।
क्वेश्चन नंबर उनतालीस कह रहा है कि उपराष्ट्रपति अपने मत का प्रयोग कब करता है? तो देखिए उपराष्ट्रपति अपने मत का प्रयोग कब करता है? जब मतों के बराबर रहने की स्थिति होती है, ठीक है, जब मत क्या होते हैं, बराबर रहते हैं। कौन राष्ट्रपति के चुनाव में तो मतदान नहीं करते परंतु उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतदान करते हैं? तो देखिए यहाँ पर मैंने आपको बताया, देखो जब आप प्रेसिडेंट की बात करते हैं, राष्ट्रपति की, तो वहाँ पर वोटिंग करने के लिए कौन आता है? लोकसभा, राज्यसभा और आपकी विधान परिषद, ठीक है, विधान परिषद आ जाती है। अब जब हम वाइस प्रेसिडेंट की बात करते हैं तो वहाँ पर देखिए लोकसभा है, राज्यसभा है, ठीक है, और यहाँ पर जो एक्स्ट्रा लोग आते हैं उनके बारे में पूछा गया है। तो देखिए अभी तक के हमने देखा कि लोकसभा और राज्यसभा तक थी। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन है मैं आपको बताता हूँ कि राष्ट्रपति के चुनाव में तो भाग नहीं लेंगे, पर उपराष्ट्रपति का जब चुनाव होगा तब भाग लेते हैं। तो देखिए संसद के जितने भी मनोनीत सदस्य हैं वो, ठीक है, कोई एक्स्ट्रा नहीं होता है, ये बात याद रखिए, कोई भी एक्स्ट्रा नहीं होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत के उपराष्ट्रपति को पदयुक्त करने का संकल्प निम्नलिखित में से कहाँ प्रस्तावित किया जा सकता है? तो देखिए कहाँ प्रस्तावित किया जा सकता है, अभी बताया था, केवल राज्यसभा में, केवल राज्यसभा में इसको क्या कर सकते हैं, प्रस्तावित कर सकते हैं। क्वेश्चन अगला है हमारा, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे। तो देखिए भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति सभी लोग जानते हैं, डॉक्टर एस राधाकृष्णन थे, ठीक है। अब ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बचे, कुछ ही क्वेश्चन बचे हैं, पर हम सब कुछ आज ही कंप्लीट करेंगे इसी वीडियो में। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस कह रहा है कि भारत के उपराष्ट्रपति निर्वाचित होने से पूर्व निम्न में से कौन उपराष्ट्रपति नहीं थे? तो देखिए ऐसे कौन से व्यक्ति थे जो उपराष्ट्रपति नहीं बने, केवल राष्ट्रपति बने, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका आंसर है ज्ञानी जैल सिंह। देखिए जाकिर हुसैन पहले मुस्लिम उपराष्ट्रपति और राष्ट्रपति दोनों थे, एस राधाकृष्णन पहले उपराष्ट्रपति और दूसरे राष्ट्रपति बने थे, वीवी गिरी पहले मतलब उपराष्ट्रपति थे, फिर कार्यवाहक राष्ट्रपति बने और फिर राष्ट्रपति बने, तो इस तरीके से बन गए थे। पर ज्ञानी जैल सिंह केवल राष्ट्रपति पद पर आसीन हुए थे। चवालीसवां क्वेश्चन कह रहा है कि किसने दो पूर्ण अवधियों के लिए भारत के उपराष्ट्रपति पद को संभाला? तो देखिए पूर्ण अवधि को किसने पूरा किया था, यहाँ पर डॉक्टर एस राधाकृष्णन ने। और इसके बाद अब मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा कि डॉक्टर हामिद अंसारी, ठीक है, जो हामिद अंसारी है, इन्होंने भी दो लगातार कार्यकाल पूर्ण वर्ष के लिए इन्होंने भी संभाले हैं, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा। और इनके बाद, ठीक है, वो हमारे क्या नाम है, वेंकैया नायडू, इनको उपराष्ट्रपति बनाया गया था। अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित उपराष्ट्रपतियों में से कौन निर्विरोध नहीं चुने गए? तो देखिए कौन से हैं जो निर्विरोध नहीं चुने गए हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि सबसे पहले आप डॉक्टर एस राधाकृष्णन का नाम लीजिए। ये ऐसे व्यक्ति थे जो निर्विरोध चुने गए थे, क्योंकि जवाहरलाल नेहरू के मित्र थे, बहुत ही अच्छे मित्र थे, मैंने आपको बताया था। और फिर उसके बाद हम बात करते हैं एम हिदायतुल्लाह, तो ये भी निर्विरोध चुने गए थे, ठीक है, ये न्यायाधीश थे और पहले कार्यवाहक राष्ट्रपति भी रह चुके हैं ये। फिर बात आती है डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा की, तो देखिए ये भी निर्विरोध थे, ठीक है, तो ये भी क्या थे, निर्विरोध थे। फिर है के आर नारायण, इन्होंने वोटिंग के द्वारा अपना राष्ट्रपति का पद जीता था। तो ठीक है, इसलिए यहाँ पर आंसर होता है के आर नारायण। अगला क्वेश्चन है हमारा कि किस एकमात्र उपराष्ट्रपति की मृत्यु पद पर आसीन रहते हुए, तो देखिए किस एकमात्र, तो देखिए यहाँ पर उपराष्ट्रपति की मृत्यु कह रहा है, ठीक है। राष्ट्रपति तो हमने देखा जाकिर हुसैन, ठीक है, और उसके बाद हमारे फखरुद्दीन अली अहमद, इन दोनों की मृत्यु हुई थी। पर यहाँ पर आपसे पूछा क्या है, उपराष्ट्रपति की पूछ रहा है, तो उपराष्ट्रपति थे हमारे कृष्णकांत, के कृष्णकांत, ठीक है, इनकी मृत्यु हो गई थी पद पर रहते वक्त। निम्नलिखित में से किस उपराष्ट्रपति ने राष्ट्रपति पद के लिए निर्वाचन में भाग लेने के लिए अपने पद से त्यागपत्र दिया था? तो देखिए किसने त्यागपत्र दिया था, पूरी लंबी चौड़ी मैंने आपको कहानी सुनाई थी। आंसर है आपका वीवी गिरी, ठीक है। अड़तालीसवां क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक समय तक उपराष्ट्रपति पद पर आसीन रहे? तो देखिए सर्वाधिक समय तक रहने वाले, सबसे ज़्यादा समय तक रहने वाले थे डॉक्टर एस राधाकृष्णन। हालांकि अब हामिद अंसारी भी हैं, पर सबसे ज़्यादा समय तक के डॉक्टर एस राधाकृष्णन ही रहे थे। अगला क्वेश्चन है उनचासवां। उनचासवां क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सबसे कम समय के लिए उपराष्ट्रपति पद पर आसीन रहे? तो देखिए सबसे कम समय पर रहे थे हमारे बीबी गिरी, क्योंकि देखिए कार्यवाहक राष्ट्रपति बने थे, फिर फिर उसके बाद राष्ट्रपति बन गए थे ये। पचासवां क्वेश्चन है, ठीक है, अभी ये ये सीरीज़ ख़त्म नहीं हुई है, इसमें ज़्यादा क्वेश्चन नहीं रह गए, शायद आठ क्वेश्चन रह गए हैं, उसको भी कंप्लीट कराना है हमें, ठीक है, आज ही। उपराष्ट्रपति को प्राप्त होने वाले वेतन भत्ते, ठीक है, तो कहाँ इसके लिए कौन सी लाइन सही है? उपराष्ट्रपति के रूप में कार्य करने के लिए प्राप्त होते हैं, राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य करने के लिए प्राप्त होते हैं, तो यहाँ पर ये सही है, राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य करने के लिए प्राप्त होते हैं। अगला क्वेश्चन है, श्री मोहम्मद हामिद अंसारी का भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में कौन सा क्रमांक है? तो देखिए ये अभी मतलब हमारे पिछले पूर्व राष्ट्रपति रह चुके हैं, मैंने बताया था मोहम्मद हामिद अंसारी, तो कौन सा क्रम है इनका हम ये जानते हैं। तो ये तेरहवें राष्ट्रपति थे भारत के। कौन से राष्ट्रपति हैं? तेरहवें, फिर चौदहवें भी यही बने, ठीक है, और फिर हमारे कौन आए, मतलब चौदहवें भी कह सकते हैं, दो लगातार था इनका। और पंद्रहवें राष्ट्रपति कौन थे हमारे? पंद्रहवें क्या नाम है, वेंकैया नायडू। बावनवा क्वेश्चन क्या रहा है कि निम्नलिखित में से किस किस ने भारत के उपराष्ट्रपति का पद संभाला? तो देखिए मोहम्मद हिदायतुल्लाह, सबसे पहली बात हम इनकी करते हैं, तो मोहम्मद हिदायतुल्लाह ने राष्ट्रपति का उपराष्ट्रपति का पद संभाला। फखरुद्दीन अली अहमद ये उपराष्ट्रपति नहीं थे। नीलम संजीवा रेड्डी ये भी उपराष्ट्रपति नहीं थे। शंकर दयाल शर्मा ये भी उपराष्ट्रपति थे। तो यहाँ पर आंसर आपका कौन सा सही हुआ? पहला और चौथा आंसर आपका सही है, बी वाला सही है। निम्नलिखित में से कौन सा एक व्यय भारत की संचित निधि पर भारित नहीं है? तो देखिए कौन सा व्यय भारित नहीं है? भारत के राष्ट्रपति का वेतन एवं भत्ते, देखिए ये तो भारित है, मैंने आपको बताया था। फिर अगला क्वेश्चन है भारत के उपराष्ट्रपति का वेतन एवं भत्ते, तो ये सही आंसर, ठीक है, ये संचित निधि पर भारित नहीं है, ठीक है।
चौवनवा क्वेश्चन कह रहा है कि भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। तो देखिए भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है संसद के सदस्यों द्वारा, राज्यसभा के सदस्यों द्वारा नहीं किया जाता, संसद के निर्वाचित सदस्यों द्वारा नहीं किया जाता और संसद और राज्य विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा नहीं होता है। तो देखिए यहाँ पर संसद के सदस्यों द्वारा होता है, जितने भी सदस्य हैं उन सभी के द्वारा किया जाता है। पचपनवा क्वेश्चन कह रहा है कि भारत का उपराष्ट्रपति किसका पदेन सभापति होता है? तो राज्यसभा का, ठीक है, यहाँ पर क्लियर हो गई ये बात। अगला क्वेश्चन है हमारा, आ, भारत के उपराष्ट्रपति के पद पर लगातार दो बार कौन रहा था? तो देखिए लगातार दो बार रहने वाले देखिए हामिद अंसारी भी हैं और एस राधाकृष्णन भी हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर कौन सा सही हो गया? एस राधाकृष्णन। उपराष्ट्रपति का निर्वाचन किसके द्वारा होता है? तो देखिए उपराष्ट्रपति का निर्वाचन होता है संसद के द्वारा, ठीक है। राष्ट्रपति, मंत्रिमंडल, ये सब गलत है, ठीक है, इस सबको हटा दीजिए। अट्ठावनवा क्वेश्चन और आज का आखिरी क्वेश्चन क्या रहा है कि अपनी पदअवधि समाप्त होने से पूर्व उपराष्ट्रपति को उसके पद से हटाए, हटाने का अधिकार किसको है? तो देखिए संसद को हटाने का अधिकार है, इसको याद रखिए। और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आज के हमारे। और अब ये टॉपिक जो होता है वो ख़त्म होता है। और आपको अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, ठीक है, स्कॉलर निर्वाणा को। साथ ही साथ इंग्लिश के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो वोकैब 24/7 टाइप कीजिए, वहाँ जाइए और बहुत ही डेली की आपको वोकैब मिलेंगी, उसे सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं कल नई वीडियो के साथ।